Realme X2 Pro और Realme 5S 20 नवंबर को इंडिया में लाँच होने वाले हैं क्या कुछ है इन दोनों फोन्स में और क्या इसकी कीमत रहने वाली है बताते हैं आपको इस वीडियो में सबस्क्राइब बात करते हैं Realme 5S फोन की जो की Realme 5 का सक्सेसर रहने वाला है इस फोन में आपको Quad Cam Setup दिया जाएगा और इसका जो प्राइमरी कैमरा होगा वो 48 Megapixel का होगा यह जो Camera Setup होगा यह फोन के Top Left Corner पे आपको देखने को मिलेगा और इस Quad Cam Setup की जो खास बात है वो यही रहने वाली है कि इसकी मदद से आप Ultra Detailed Picture क्लिक कर पाएंगे फोन के पीछे की तरह सेंटर में सर्कुलर फिंगर प्रिंट दिया जाएगा और जो Realme की ब्रेंडिंग होगी वो बॉटम लेफ्ट में आपको देखने को मिलेगी स्पैसिफिकेशन की बात करें तो इसमें जो स्क्रीन है वो साड़े 6 इंच की IPS LCD डिस्प्ले आपको इसमें मिलेगी प्रोसेसर की बात करें तो इसमें आपको ओक्ता कोर स्नेपडरगन 665 प्रोसेसर मिलेगा और जो इसका OS है वो इसमें Android 9 Pie रहने वाला है बैटरी जो है वो इसमें आपको 5000 इमेज की मिले वाली है तो बैटरी भी अच्छी खासी इस फोन में आपको दी गई है साथी साथ जो इसका फ्रेंट कैमरा है वो 13 MP का रहने वाला है अब बात करते हैं इसके कीमत की तो क्या इसका प्राइज है देखें जो Realme 5 फोन था वो भी एक बजट स्मार्ट फोन था और जिसकी कीमत लगबग 9000 रुपे थी तो इसी में थोड़ा उपर नीचे इसकी कीमत रखी जा सकती है तो कुल मिलाकर ये भी एक बजट फोन होने सकते हैं रिअल्मी 5S के बाद अब बात करते हैं रिएल्मी एक्स डूपोra की तो दीयल्मीए एक्स डू फोन है इसमें आपको प्रोसेसर जो हो conect्रैगन का 8 55 प्लस प्रोसेसर मिलेगा साथ ही साथ इस पे भी आपको नेसीन डिए चामरे और जो कशाएं में सेट अपका जो तो इसका front camera होगा, वो इसमें 16MP का दिया जाएगा Screen size जो है, वो भी इसका 6.5 इंच का ही रहने वाला है, जैसे की Realme 5S में था तो दोनों में screen size का तो जारा difference नहीं है और साथी साथ जो इसकी battery है, वो 4000 mAh की रहने वाली है इसके अलावा, जो phone जो है, जो launch होगा, वो 6GB RAM और 64GB internal storage के साथ launch हो सकता है, OS की बात करें, तो इसमें भी आपको Android 9 Pie Android OS मिलने वाला है अब ये जो दोनों फोन मैंने बताए हैं, ये दोनों के दोनों फोन जो है 20 November को जो है, ये launch होने वाले है तो बैटरी इसमे 4000 mAh की है, और साथ ही साथ जो इसकी charging है, वो इसमें 50 Watt की super fast charging भी आपको मिलने वाली है तो उसकी भी आपको tension नहीं लेनी है, जल्दी सा आप इस phone को charge भी कर पाएंगे Realme X2 Pro का जो price है, वो Europe में है 399 Euro, यानि कि लगबक 31,000 रुपे तो अब ये देखना होगा कि भारत में जब ये launch होता है, तो इसकी कीमत इसी के कहीं करीब रखी जाती है, या फिर थोड़ी कम या फिर जादा रखी जाती है तो अगर आप कोई नया smartphone लेने की सोच रहे हैं, तो आप 20 November का इंतजार कर सकते हैं और देख सकते हैं कि क्या कीमत रहेगी इन phone की और तब अपना decision ले सकते हैं